Hi, welcome back to our channel Gujju couple in Canada. मैं हूं जानवी और आज का वीडियो रहेगा CHRP पे। जो CHRP वो सर्टिफाइड ह्यूमन रिसोर्स प्रोफेशनल है। अभी यहाँ Canada में सर्टिफिके certifications और लाइसेंस का बहुत ट्रेंड है, उसके बिना आपको जॉब इजीली नहीं मिलती मार्केट में। तो ये सर्टिफिकेट HR प्रोफेशंस में जो जॉब चाहते हैं उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। टॉपिक के अंदर जाने से पहले मैं आपको मेरा बैकग्राउंड बता देती हूँ एजुकेशन का लेके। बैक इंडिया में मेरा HR का मास्टर डिग्री रह चुका है और टू एंड हाफ इयर्स का वर्क एक्सपीरियंस भी HR प्रोफेशन में रह चुका है। जब मैं Canada आई तो मैंने सबसे पहले यही सोचा कि मैं यही डेजिग्नेशन ट्राई करती हूँ अपने प्रोफेशंस में एंट्री लेने के लिए, बट मैंने कोशिश भी की अक्टूबर 2023 में CHRP की जो फर्स्ट एग्ज़ाम होती है वो क्रैक करने की, बट अनफॉर्चुनेटली नहीं हो पाया। और उसके दौरान जो मैं ऑनलाइन सर्च कर रही थी कि इस स्टेप के बाद ये स्टेप कैसे पहुंचूंगी, step by step process क्या है, तो वो मुझे ऑनलाइन नहीं मिला। इसकी वजह से मुझे बहुत सर्च करना पड़ता है। मैंने बहुत लाइक ऑनलाइन नेटवर्किंग की, उसके बाद मुझे पता चला कि ओके इसके बाद मुझे ये करना रहता है, इसके बाद तो वो जो स्टेप टू स्टेप जो प्रोसेस है मैं उसके बारे में आज बताऊँगी कि जो मेरे बाद मतलब जो भी ये CHRP लेना चाहते हैं, जिसे स्टेप टू स्टेप प्रोसेस नहीं पता, उनको ये पता हो सके कि आपको ये स्टेप के बाद ये स्टेप करना है, आप ऐसे कांटेक्ट कर सकते हो। तो मैं डायरेक्टली पहले आपको वहीं ले जाती हूँ जो ये डेजिग्नेशन ontario में देते हैं HRPA, तो उन्हीं की वेबसाइट पे हम चलते हैं। आओ चलो।
तो सबसे पहले CHRP designation लेने से पहले आपको HRPA पे आपका एक मेंबरशिप होना चाहिए, तभी आप एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल हो सकते हो। बाकी सारे स्टेप्स बाद में आते हैं। सबसे पहले यहाँ पे एक मेंबरशिप आपका होना चाहिए, तो उसमें भी आपको वेरिएशंस मिल सकते हैं कि आप कौन से कैटेगरी में जा सकते हो। तो मे, मेरा जो था, मैं नई थी Canada के लिए, तो मैंने न्यू टू Canada के लिए किया था। वहाँ पे आप आपका कोई भी एजुकेशन या रिसर्च HR को लेके है तो आप ये ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तो इसकी जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस होती है ये आप यहाँ से कर सकते हो। जहाँ तक मुझे याद है जो आपको मेंबरशिप फ़ी होती है वो कुछ सिक्स हंड्रेड के अराउंड होती है, सिक्स हंड्रेड प्लस टैक्सेस के अराउंड होता है। जब आप ये रजिस्ट्रेशन करोगे तब आपको फ़ीस ये पे करनी रहती है। इसके बाद जो आपकी जो सारे प्रोसेस होती है वो मैं अब आके आपको दिखाती हूँ कि आपको HRPA exam के लिए आगे कौन-कौन से स्टेप रहते हैं, ठीक है। आओ चलो वो देखते हैं।
तो अब बात करते हैं CHRP designation कौन देता है, जो मैंने बताया ह्यूमन रिसोर्स प्रोफेशनल एसोसिएशन देता है। इसके अलावा वो आपको CHRL और CHRE designation भी देते हैं।
तो ये जो डेजिग्नेशन की रिक्वायरमेंट्स होती है, फर्स्ट होती है कोर्स वर्क रिक्वायरमेंट, जिसमें क्या रहता है नाइन सब्जेक्ट्स रहते हैं जिसमें आपके सिक्सटी फाइव और उससे बेहतर होने चाहिए ईच, और ओवरऑल सेवेंटी परसेंट और उससे बेहतर होना चाहिए। इसको करने के लिए आपके पास तीन रूट होता है, कोर्स बाय कोर्स अप्रोच, जिसमें आप नाइन सब्जेक्ट्स ये जो है वो पढ़ के ट्रांसक्रिप्ट सबमिट कर सकते हो HRPA को, और वो आपको वैलिडेट करेंगे कि ओके आप ये फुलफिल करते हो ये रिक्वायरमेंट और आप फर्दर स्टेप के लिए एलिजिबल हो। जो दूसरे दो रूट होते हैं वो अल्टरनेटिव रूट होता है। अल्टरनेटिव रूट में अल्टरनेटिव रूट एकेडमिक होता है, जिसमें आपके पास एडवांस डिग्री होनी चाहिए HR की या इंडस्ट्रियल रिलेशंस की मास्टर डिग्री होगी, पीएचडी हो गया, फिर कोई और HR को रिलेटेड डेजिग्नेशन है तो आप ये अप्लाई कर ये स्ट्रीम में अप्लाई कर सकते हो। अगर आपके पास काफ़ी सालों का HR प्रोफेशनल का एक्सपीरियंस है तो आप ये अप्लाई कर सकते हो एक्सपीरियंस स्ट्रीम, ठीक है। अगर आप कोर्स वर्क रिक्वायरमेंट फुलफिल करते हो तो आपको एक मेल भेजते हैं कि ओके यस आपने ये रिक्वायरमेंट फुलफिल की है, अब आप नॉलेज एग्जाम के लिए एलिजिबल हो, आप आपकी डेट बुक कर सकते हो। तो नॉलेज एग्जाम रहती है सेकंड स्टेप। जो नॉलेज एग्जाम रहती है वो 175 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहते हैं। ये क्वेश्चंस ये नाइन सब्जेक्ट्स को बेस बेस के ही रहते हैं कि उसी के बेस पे आपको ये वन सेवेंटी फाइव होता है, लेकिन इसका कट ऑफ जो पासिंग रेशियो है वो एवरी ईयर डिफरेंट रहता है। सो आपको पता नहीं चलेगा कि इस इसमें आपको कितना स्कोर करना रहता है, ठीक है। अगर आपको नॉलेज एग्जाम के एग्जाम डेट और अप्लाई करना है तो आप यहाँ क्लिक किया करके आप वो आप फर्दर प्रोसेस कर सकते हो। अगर आप नॉलेज एग्जाम भी क्लियर कर लेते हो तो उसके बाद आता है लॉ एग्जाम। इसमें हंड्रेड एंड टेन क्वेश्चंस रहते हैं वर्क प्लेस लॉ को लेके। मैं Ontario में रहती हूँ तो ये जो HRPA है वो Ontario में देते हैं। तो वर्क प्लेस लॉ Ontario को लेके जो भी रूल्स और रेगुलेशंस है ये एग्जाम उसी को लेके है। इसके भी कट ऑफ की कोई बात नहीं है, वो एवरी ईयर डिफरेंट रहता है। अगर आप लॉ एग्जाम भी क्लियर कर सक कर जाते हो तो आप नाइन्टी परसेंट कहते हैं कि सर्टिफिकेट के पास आ गए हो। जो लास्ट स्टेप रहता है वो जॉब रेडी प्रोग्राम रहता है। इसमें क्या होता है कि प्रोफेशनलिज्म ट्रेनिंग और एथिक्स के बारे में बताया जाता है और आपको एक आ, आ, ये डेजिग्नेशन हैंड ओवर किया जाता है, ठीक है। तो ये हो गया पूरा CHRP आप कैसे ले सकते हो। तो ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि मैंने कैसे कोर्स वर्क रिक्वायरमेंट फुलफ़िल की थी। तो मैंने क्या किया था कि यूनिवर्सिटी से आ, मेरी मास्टर की जो ट्रांसक्रिप्ट थी वो मैंने वेस को दी थी, वेस इंस्टीट्यूट को, कि वो वैलिडेट करे, और वेस को बोला गया था कि आप वो HRPA को सबमिट कर दीजिएगा for the course work requirement. तो वैसे मैंने किया और जिस जब वेस ने HRPA को डॉक्यूमेंट सेंड किया तब मैंने ये एक मेल HRPA को भेजा था, जिसमें मैंने मेरी डिटेल्स डाली हुई थी, जिसके साथ मैंने एकेडमिक कोर्स वर्क का जो फॉर्म है वो, मेरा मैरिज सर्टिफिकेट और वेस का जो डॉक्यूमेंट था वो वो मैंने अटैच किया हुआ था। तो इससे मैं क्या हो गया कि उनको भी एक आइडिया आ गया कि ओके मेरा इस वजह से डॉक्यूमेंट्स पे दो नाम है बिकॉज ऑफ माय मैरिज. तो मैंने ये किया था, सेंड किए थे और उन्होंने मुझे कहा गया था कि sixty five dollars plus H S T आपको पे करना रहेगा कोर्स वर्क रिक्वायरमेंट एलिजिबल करने के लिए। जब आप ये पे करोगे और ये सब हो जाएगा, उसी के बाद आपको HRP एक मेल देगा कि that you have met the eligibility requirement and you are eligible for the exam. इसके बाद आप कोर्स वर्क रिक्वायरमेंट आपकी कंप्लीट हो जाती है और आप नॉलेज एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल हो जाते हो। तो मैंने नॉलेज एग्ज़ाम के लिए जो प्रिपरेशन मटेरियल यूज़ किया था मैं आपको वो दिखाती हूँ। ओके, तो आपको HRPA website पे ही मिल जाएगा कि आप नॉलेज एग्ज़ाम के लिए कैसे प्रिपेयर कर सकते हो। तो मैंने जो कोर्स लिया था वो आपको यहीं से मिल जाएगा। सेल्फ लिस्ट ई लर्निंग प्रोग्राम के लिए आप रजिस्टर करोगे तो आपको डायरेक्टली कैक्टस करके एक प्लेटफॉर्म है वहाँ पे ले जाएगा और आपको रजिस्टर करना पड़ेगा। मैंने जब मेरे नॉलेज एग्ज़ाम के लिए मैं प्रिपरेशन कर रही थी तो मैंने यही कोर्स लिया था, बट मेरी गलती हो गई थी कि मैंने इसी कोर्स के बेस पे किया था। ये कोर्स हेल्पफुल है, पर इसके अलावा आपको बुक्स का नॉलेज भी होना चाहिए। सो जो uh, मेरे नॉलेज के हिसाब से जो भी बुक यूज़फुल है ये एग्ज़ाम के लिए, मैं आपको वो भी डिस्क्रिप्शन में नोट डाउन कर दूँगी। अभी ये कोर्स के लिए जो मेंबर्स होते हैं HRPA के लिए, उसको 24 वीक्स के लिए एक्सेस 250 डॉलर्स के लिए होगा, नॉन मेंबर्स के लिए two three twenty five plus taxes. So ये रेट्स है ये प्लेटफॉर्म के लिए। और यहाँ पे आपको सैम्पल क्वेश्चंस और सब मिल जाएगा। सैम्पल क्वेश्चन यूजफुल है आपको एग्जाम के लिए, जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है। बट ये कोर्स आपको 70% हेल्प करेगा, 30% आपको बुक मटेरियल यूजफुल ही रहेगा। जो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको नोट डाउन कर दूंगी वो बुक्स के नाम कि कौन से बुक्स आपको यूजफुल हो सकते हैं आपको एग्जाम के लिए। ठीक है, thank you for watching our video.